हलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल एके क्लासिद जैपुर में दोस्तों हम आपके लिए लाए हैं CET मॉडल पेपर आज इसकी सेकंड क्लास है जो आपकी CET एक्जाम में बहुत ही मैत्पून है यहां से CET एक्जाम में क्वेस्चन पूछे जाएंगे यह क्लास आपके लिए बहुत ही मैत्पून है तो क्लास को लाष्ट तक जरूर देखिएगा तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं पहला क्वेस्चन है हमारा 56 अकाल कि समय पढ़ा था अंसर हो जाएगा अठारे सो निन्यान में इस वी को ओप्शन नंबर B करेक्ट हो जाएगा 56 अकाल अठारे सो निन्यान में इस वी को पढ़ा था नेक्स्ट क्वेस्चन है प्राकृतिक गैस पर आदारित सक्ती परियोजना इस्तित है आंसर हो जाएगा रामगड में प्राकरतिक गैस पर आदारिश सक्ती परियोजना कहां पर इस्तित है रामगड में नेक्स्ट क्वेस्टन है जोदपुर के निकट ओसिया में इस्तित मंदिर समू किस राजबंस की देन है तो इसका अंसर हो जाएगा पिर्तिहार जोत्पुर के निकटे ओसिया में इस्थित मंदिर समुओं की पिर्तिहार राजवंस की देन है पिर्तिहारों की देन है नेक्स्ट क्वेस्टन है भासा बिद्वानों के अनुसार राजिस्तान की प्रमुक भासा है तो इसका आंसर हो जाएगा मरू, भासा बिद्मानों के अनुसार राजिस्तान की प्रमुक भासा मरू भासा है नेक्स्ट क्वेस्टन है, पदमावत के रचनाकार हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा मलिक मौमद जासी पद्मा गरंत के रचनाकार हैं मलक मौम्मद जासी नेक्स्ट कुष्चन है चित्तोडगड का तीसरा साका कब हुआ था? आंसर हो जाएगा 1566 से 1568 के बीच में चित्तोडगड का तीसरा साका हुआ था नेक्स्ट कुष्चन है राजिस्तान में बूड़ी तीस मनाई जाती है आंसर हो जाएगा बाद्र पद क्रिश्न तृतिया को राजिस्तान में बूड़ी तीस मनाई जाती है अगला कुष्चन है निम्ने में से मारवार छेत्र का प्रिसिद्द लोगईत कौन सा है? आंसर हो जाएगा गुडला मारवार छेत्र का प्रिसिद्ध लोगईत कौन्चा है? गुडला, लोगईत, मारवार छेत्र का प्रिसिद्ध लोगईत है नेक्स्ट क्वेस्टन है हिला ख्याल में किस बादियंत्र का प्रियोग किया जाता है? आंसर हो जाएगा नौबत हिला ख्याल में नौबत बादियंत्र का प्रियोग किया जाता है सागडी प्रथा का अर्थ है आंसर हो जाएगा बंदुवा मजदूर सागडी प्रथा का मतलब क्या है बंदुवा मजदूर नेक्स्ट क्वस्टन है मीनाकारी की कला राजिस्तान में सरप्रितम किस राज्ज के द्वारा लाई गई अंसर हो जाएगा मान सिंग जैपुर के द्वारा राजिस्तान में सरप्रितम मीनाकारी की कला लाई गई नेक्स्ट क्वेस्टन है राजिस्तान के किस राज्ज में 1942 में आजाद मोर्चे का गठन किया गया अंसर हो जाएगा जैपुर राजिस्तान के जैपुर में 1942 में आजाद मोर्चे का गठन किया गया next question ए मारा बंविन रत्य किस इस्तान से सम्बंदित है answer हो जाएगा बंविन रत्य भरतपुर डिस्टिक से सम्बंदित है next question है जिले इस्तार पर समस्त सेवाओं का प्रिय विक्षन समन्वे नियंत्रन निम्न में से कौन करता है आंसर हो जाएगा जिला दीज जिले इस्तर पर जो समस्त सेवां का परिवेक्षन है वो जिला दीज के द्वारा किया जाता है आंसर हो जाएगा जीवास्म इनन को जलाना भूमन लिया तापन का प्रमुक कारण है अगला क्वस्टन है अपवा छेत्र की द्रश्टी से जो विष्व की सबसे लंबी नदी है वो कौन सी है अंसर हो जाएगा अमेजन अपवा छेत्र की द्रश्टी से विष्व की सबसे लंबी नदी अमेजन नदी है नेक्स्ट क्वस्टन है सिंद्री किसके उत्पादन के लिए प्रिसिद्ध है अंसर हो जाएगा जुआर्य उर्जा के लिए सिंद्री जुआर्य उर्जा के उत्पादन के लिए प्रिसिद्ध है नेक्स्ट क्वेस्टन है निमलेकित में से किस अफसर पर जल्वा पूजन किया जाता है अंसर हो जाएगा सिसु के जनम के कुछ दिनों के बाद जल्वा पूजन किया जाता है जिसे हम कुवा पूजन या जल्वा पूजन कहते हैं Next question है निमलेकित में से कौन कोटा में 1897 की क्रांती के समय नेता था? आंसर हो जाएगा जै दैयाल जै दैयाल एखारी सो सचामन की क्रांती के समय कोटा में क्रांती के नेता थे? Next question है राजिस्तान राज मानवा दिकार आयोक का गठन कब किया गया? आंसर हो जाएगा 1999 को राजिस्तान में राज्यमानवादिकार आयुक का गठन किया गया अगला क्वेस्चन है भारत के सभीदान की उद्देशिका में किस स्वतंतिरता का बर्नन नहीं है आंसर हो जाएगा नेतिक्ता बारत के सभीदान की उद्देसिका में नेतिकता का बर्नन नहीं है नेक्स्ट क्वस्टन है प्राकृतिक गैस को द्रब में बदलने ये तू क्या करना चाहिए अंसर हो जाएगा दाव देना चाहिए प्राकृतिक गैस को द्रब में बदलने के लिए उस पर दाव लगाना चाहिए नेक्स्ट क्वश्चन है अंसर हो जाएगा श्री हरी कोटा में अगला क्वश्चन है सोने में सुगंध होना मुहाबरे का उपयुक्त भावार्थ है अंसर हो जाएगा किसी बहुत बढ़िया चीज में और अधिक विसेश्था होना या किसी चीज की अपने खुशी है और उसके उपर और खुशी हो जाती है तो सोने में सुगंध होना मुहाबरे का उपयुक्त भावार्थ है अगला क्वशन है बिंडो सेवन क्या है अंसर हो जाएगा ओपरेटिंग सिस्टम बिंडो सेवन एक ओपरेटिंग सिस्टम है नेक्स्ट क्वशन है जीन माता कौन से राजपूत बंसकी कुल देवी है अंसर हो जाएगा चोहान बंसकी जीन माता चोहान बंसकी कुल देवी है नेक्स्ट क्वशन है धर्ती से आकास के तारे के समान दिखाई देने वाला दुर्गे कौन सा है अंसर हो जाएगा तारागड दुर्गे धर्ती से आकास के तारे के समान दिखाई देने वाला दुर्ग है तारागड दुर्गे नेक्स्ट क्वस्चन है बडार का बोजन निम्न में से किस मोके पर रखा जाता है अंसर हो जाएगा बिवा के बडार का जो भोजन है वो विवा के अप्चर पर रखा जाता है नेक्स्ट क्वस्चन है निम्न में से कौनसा पसु मेला नहीं है आंसर हो जाएगा रामदेवरा रामदेवरा एक पसु मेला नहीं है नेक्स्ट क्वेस्टन है गोरबंद से किस पसू का स्रंगार किया जाता है अंसर हो जाएगा उट गोरबंद से उट उट करे गरे का जो हार होता है उसे गोरबंद कहते हैं इसे उट कर संगार किया जाता है ओके दोस्तों क्लास यहां पर समावत होती है यदि क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करें ठैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए